तो चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं बहुत ही tasty yummy cheesy sweet corn pasta. जब कुछ चीज़ी खाने का मन हो और फटाफट से भी बनाना हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए डेढ़ कप भर के पानी लिया है हमने, उसमें थोड़ा सा salt और थोड़ी सी ऑयल की बूंदें ऐड करेंगे जिससे कि pasta चिपके ना। पानी अच्छे से उबल जाए तो उसमें हमें एक कप भर के pasta ऐड करना है। इसे हमें अच्छे से चलाते हुए उबाल लेना है। एक दो मिनट हो जाए बाद में pasta को हम चेक भी कर लेंगे। ये 80% ही कुक होना चाहिए, यानी कि ये बिल्कुल भी मैशी नहीं होने चाहिए। तो चलिए इसे चेक कर लेते हैं। तो pasta हमारे 80% कुक हो गए हैं तो इसे गर्म पानी से निकाल कर ठंडे पानी में ऐड कर देंगे। ली है हमने यहाँ पर पैन और पैन में ऐड करेंगे एक चम्मच ऑयल और इसमें एक बड़ा सा चम्मच भर के बटर भी ऐड कर देंगे। लो फ्लेम पर ही बटर को हम मेल्ट होने देंगे। उसके बाद आधा चम्मच भर के बिल्कुल ही बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे। पर लहसुन का हमें कलर चेंज नहीं होने देना, इसे थोड़ा सा कुक करना है जब तक कि इसकी खुशबू आ जाए। बाद में ऐड करेंगे एक बड़ी चम्मच भर के मैदा और मैदा को भी हम लो फ्लेम पर ही अच्छे से कुक करेंगे। इसका भी हमें कलर चेंज नहीं होने देना, पर खुशबू आने तक पका लेना है। आप देख सकते हो मैदा अच्छे से पक गया है तो ऐड करेंगे डेढ़ कप भर के मिल्क। मिल्क को भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे बिल्कुल ही लो टू मीडियम फ्लेम पर। और आप चाहें तो विस्क वायर से भी इसे मिक्स कर ले जिससे कि आटे में गुठलियाँ ना रहे। आप देख सकोगे दोस्तों कि दो मिनट में ही ये मिक्सचर बिल्कुल ही गाढ़ा हो गया है। तो इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए। तो चलिए फिर से इसे मिक्स कर लेते हैं। तो ऐड करेंगे हम चीज़। मैंने यहाँ पर चीज़ के टुकड़े करके लिए हैं। आप चाहे तो जो स्क्वेयर चीज़ क्यूब्स आती है वो दो चीज़ क्यूब ऐड कर सकते हैं। तो चीज़ क्यूब को भी हम लो फ्लेम पर ही मेल्ट कर लेंगे। अब ऐड करेंगे इसमें हम ओरेगानो आधा चम्मच भर के, पिज़्ज़ा सीजनिंग आधा चम्मच भर के और इसमें थोड़ा सा पिंच ऑफ salt ऐड करेंगे क्योंकि चीज़ में भी salt है और ये जो सीजनिंग ऐड की है उसमें भी salt है। तो बिल्कुल ही थोड़ा सा salt ऐड करेंगे इसमें और इसे हमें लो फ्लेम पर ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर इस क्रीमी ग्रेवी को भी थोड़ा सा टेस्ट कर सकते हैं। इसमें एक चम्मच जितना बिल्कुल बारीक कटा हुआ कैप्सिकम ऐड किया है और कॉर्न ऐड किए हैं। तो कॉर्न की क्वांटिटी भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं।
तो आप देख सकते हो बिल्कुल ही क्रीमी हमारा pasta सॉस बनकर रेडी है। तो चलिए इसमें ऐड कर देंगे pasta. और pasta दोस्तों आप देख सकते हैं बिल्कुल भी टूटे फटे नहीं है, क्योंकि ये सही तरीके से कुक हुए हैं। तो चलिए फटाफट से मीडियम फ्लेम पर इन सारी चीज़ों को अच्छे से कुक कर लेते हैं जब तक कि pasta के अंदर सॉस अच्छे से चला ना जाए। तो बस इसे एक दो मिनट के लिए कुक कर लेना है और हमारे cheesy pasta रेडी है। पर अभी भी इसको और टेस्टी बनाने के लिए इसके ऊपर मैंने एक चीज़ स्लाइस रखी है, इसे ढक कर लो फ्लेम पर एक मिनट तक रहने देंगे जिससे कि चीज़ मेल्ट हो जाए। और आप देख सकते हो कि चीज़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है और खाने में तो ये गजब का लग रहा है। तो चलिए इसकी एक स्पून को टेस्ट कर लेते हैं। बहुत ही चीज़ी क्रीमी हमारे sweet corn फ्लेवर वाले बहुत ही बैलेंस टेस्ट वाले हमारे pasta बनकर तैयार है। दोस्तों आप इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा, एंजॉय करिएगा और आशा करती हूँ मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दे, चैनल को Subscribe करते मिलते हैं ऐसे ही नई रेसिपी के साथ।